हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज है 23 जनवरी और आज के वीडियो में हम 23 जनवरी से संबंधित करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। इस वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इस वीडियो की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें और वहां पर आपको सारी PDF जो है फ्री में प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यूपी करंट अफेयर्स की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है लास्ट सिक्स मंथ की, यानी जनवरी सॉरी जुलाई 2022 से दिसंबर 2022 तक की, तो उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप इस PDF ebook को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये जो PDF ebook है इसमें उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स के सारे क्वेश्चंस दिए गए। चलिए शुरू करते हैं। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। तो ये पिछले वीडियो की क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा, प्रवीण शर्मा को। अगला है, हाल ही में दुनिया की सबसे ज़्यादा उम्र की इंसान कौन बनी? तो ये बन गई हैं अब मारिया ब्रानियास मोरेरा। अगला है, किस ब्रिटिश भारतीय को हाल ही में freedom of city of London award से सम्मानित किया गया? तो ये दिया गया है मनीष तिवारी को। अगला है, हाल ही में मानव सेवा के लिए बहरीन का आईएसए अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो ये दिया गया है डॉक्टर सैंडुक रुइट को। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा। अगला है, भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत भारत में पहले ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन कब किया जाएगा? तो 10 से 12 अप्रैल 2023 के बीच। अगला है, हाल ही में किस राज्य में पेंटेड बैट के नाम से जाना जाने वाला एक दुर्लभ नारंगी रंग का चमगादड़ देखा गया है? तो किस राज्य में? तो ध्यान रखेंगे छत्तीसगढ़ में ये देखा गया है। और ये जो चमगादड़ है ये विलुप्त प्राय प्रजाति की सूची में आता है। ठीक है, इमेज देख सकते हैं। अगला है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित प्रभाबेन शोभग चंद शाह का बानवे साल की उम्र में निधन हो गया। ये किस क्षेत्र से संबंधित थी? तो ये जो है सामाजिक कार्यकर्ता थी। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट होगा। अगला है, हाल ही में कौन मैरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर चुनी जाने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बनी? ये बन गई हैं अरुणा मिलर। अगला है, हाल ही में किस आईआईटी के इंक्यूबेटेड फर्म ने एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस है ना, भार ओएस विकसित किया है? ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, आईआईटी मद्रास ने। तो दोस्तों ये पिछले वीडियो के क्वेश्चन थे जो कि हमने रिवाइज किए। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ए, अस्का पुलिस थाना। दोस्तों डीजीपी और आईजीपी का वार्षिक सम्मेलन 20 जनवरी को नई दिल्ली में शुरू हुआ। इस सम्मेलन में गृह मंत्री अमित शाह ने पुलिस महानिरीक्षकों का अखिल भारतीय जो सम्मेलन था इसको संबोधित किया और ओडिशा के गंजम जिले के अस्का पुलिस स्टेशन को जो है सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया है। तो ध्यान रखेंगे, ओडिशा का गंजम जिला का अस्का पुलिस स्टेशन है जो कि सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में चुना गया है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखनी है। और दोस्तों ओडिशा के गंजम जिले से संबंधित क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि देश का पहला बाल विवाह मुक्त जिला जो है किसको घोषित किया गया था, तो ओडिशा के गंजम जिले को। ठीक है, ध्यान रखने हैं, गंजम या गंजाम एक ही बात है। तो ध्यान रखना है कि देश का पहला बाल विवाह मुक्त जिला कौन सा है, तो ये है ओडिशा का गंजम जिला। ओडिशा से संबंधित एक योजना भी आपको ध्यान रखनी है जो कि शुरू की गई थी कुछ समय पहले, छाता योजना। ठीक है, ये कहाँ से संबंधित है, ओडिशा ये संबंधित है। दोस्तों यहाँ पर ओडिशा की बात है तो ओडिशा को हम मैप में देखेंगे और इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे ओडिशा की कैपिटल क्या है, तो भुवनेश्वर ओडिशा की कैपिटल है। चीफ मिनिस्टर कौन है, नवीन पटनायक, और यहाँ के गवर्नर कौन है, तो गणेशी लाल, ये ओडिशा के गवर्नर हैं। और दोस्तों मैप में ओडिशा कहाँ पे है, तो यहाँ आप देख सकते हैं ये है मैप में ओडिशा। जो ये ओडिशा है ये किन किन राज्यों की सीमा को साझा करता है, तो वो भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं छत्तीसगढ़ है, इसके ऊपर यहाँ पे झारखंड है, इसके अलावा ये वेस्ट बंगाल की सीमा को भी साझा कर रहा है। नीचे की ओर यहाँ पे आएंगे तो आंध्र प्रदेश हो गया और यहाँ पे कौन सा है, छत्तीसगढ़। तो ये सारे राज्य हैं जिनकी सीमा को साझा करता है ओडिशा। ठीक है, ये भी ध्यान रखना है, कई बार इस तरह से क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना शुरू की है, तो ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट होगा, पंजाब सरकार ने। दोस्तों पंजाब सरकार 21 जनवरी को school of eminence project launch करेगी। ठीक है, कर दिया है, 21 जनवरी को जो है इसे लॉन्च कर दिया गया है, लॉन्च किया। मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान द्वारा Indian school of business Mohali में स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना का शुभारंभ किया गया। इस परियोजना का उद्देश्य क्या है, तो सरकारी स्कूलों में शिक्षा का कायाकल्प और विद्यार्थियों का समग्र विकास सुनिश्चित करना ताकि वे जिम्मेदार नागरिक बन सकें। स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना के तहत 23 जिलों के 117 सरकारी स्कूलों का उन्नयन किया जाएगा, जिसमें नौवीं से बारहवीं कक्षा पर विशेष जोर रहेगा। तो यहाँ से याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि स्कूल ऑफ एमिनेंस जो परियोजना है किस राज्य से संबंधित है, तो ध्यान रखेंगे पंजाब से संबंधित है। ये जो स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट है, परियोजना है, किससे संबंधित है, इसका उद्देश्य क्या है, वो भी ध्यान रखेंगे। तो सरकारी स्कूलों में शिक्षा का कायाकल्प और विद्यार्थियों का समग्र विकास करना इसका उद्देश्य है। और ये जो परियोजना है ये कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के जो छात्र हैं उस पर ज़्यादा जोर है इस पर, ठीक है ना, ध्यान रखेंगे इस पर ज़्यादा विशेष जोर रहेगा इस योजना का। तो ध्यान रखना है पंजाब से संबंधित है स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट। अब दोस्तों यहाँ पे पंजाब की बात है तो पंजाब के बारे में जानते हैं। तो मैप में देखेंगे पंजाब कहाँ पे है, तो इंडिया के मैप में ऊपर की ओर देख सकते हैं आप, ये है पंजाब। जो पंजाब है ये किन किन राज्यों की सीमा को टच कर रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश हो गया। इसके अलावा यहाँ पर जम्मू कश्मीर को भी ये टच करता है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं ये हरियाणा हो गया और यहाँ पर ये राजस्थान हो गया। तो ये सारे राज्य हैं जिनकी सीमा को साझा करता है पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है, तो चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है, तो भगवंत मान, ये जो है पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं। और पंजाब के गवर्नर कौन है, तो बनवारी लाल पुरोहित, ये पंजाब के गवर्नर हैं। अगला है, हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ शुरू हुआ, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, भोपाल में। दोस्तों भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2022 की शुरुआत 21 जनवरी 2023 को भोपाल मध्य प्रदेश में हुई। ये जो महोत्सव है ये 24 जनवरी 2023 तक आयोजित होगा। इसका आयोजन मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान भोपाल में किया जा रहा है। और जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के उद्घाटन समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर जो है ये इसमें शामिल रहे। तो ध्यान रखना है आपको कि भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2022 कहाँ पे आयोजित किया जा रहा है, तो मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। और इसका जो आयोजन है वो 21 जनवरी से 24 जनवरी तक किया जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और इस महोत्सव के मुख्य अतिथि कौन है, तो ये हैं शिवराज सिंह चौहान, जो कि मध्य प्रदेश के सीएम हैं। अगला है, हाल ही में नागरिक उड्डयन 2023 के लिए एसोचैम के चौदहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन सह पुरस्कार में किस हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ सतत ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का पुरस्कार दिया गया, तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा डी, न्यू गोवा मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। दोस्तों न्यू गोवा मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ सतत ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का पुरस्कार दिया गया। और दोस्तों ये जो गोवा का आ, मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, तो इसे जो है किसके तहत ये पुरस्कार दिया गया है, तो जो नागरिक उड्डयन है 2023 के लिए एसोचेम के चौदहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन सह पुरस्कार में विमानन स्थिरता और पर्यावरण के तहत इसको ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे आप कि सर्वश्रेष्ठ सतत ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का जो पुरस्कार है वो किसको दिया गया है, तो गोवा का जो मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। और दोस्तों इससे संबंधित आपको याद होगा कि गोवा का जो मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा था उसका नाम बदल करके किया गया था मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे, यानी कि मनोहर पर्रिकर के नाम पर इसका नाम किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि हाल ही में अभी इसका नाम चेंज हुआ है तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखेंगे कि जो मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है गोवा का, उसका नाम चेंज हुआ है और मनोहर पर्रिकर के नाम पे किया गया। इसके अलावा दोस्तों और हवाई अड्डे के नाम चेंज हुए थे, तो कौन सा हवाई अड्डा है जिसका नाम चेंज हुआ था? तो चंडीगढ़ हवाई अड्डा, चंडीगढ़ जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा था उसका नाम चेंज हुआ था और शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा उसका नाम किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, दोनों ध्यान रखेंगे। मोपा का नाम क्या हुआ है तो मनोहर पर्रिकर के नाम पर मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम, और जो चंडीगढ़ का हवाई अड्डा था उसका नाम किया गया था भगत सिंह के नाम पे, ठीक है, तो ये दोनों ध्यान रखेंगे। अगला है, हाल ही में किस दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से अपने संन्यास की घोषणा की है? तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ए, हाशिम अमला। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये हाशिम अमला हैं, दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर हैं और इन्होंने अभी जो है क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। दोस्तों दक्षिण अफ्रीका के अब तक के दूसरे सबसे अधिक test run scorer Hashim Amla ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। जो हाशिम अमला हैं ये जैक्स कैलिस के पहले स्थान के बाद 124 टेस्ट में 9282 रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। इसके अलावा 27 एक दिवसीय शतक इन्होंने लगाए और दक्षिण अफ्रीका के लिए सभी प्रारूपों में कुल अठारह रन इन्होंने बनाए हैं। वह टेस्ट क्रिकेट में तेरह शतक बनाने वाले पहले और एकमात्र दक्षिण अफ्रीकी बल्लेबाज बने हैं। तो नाम याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। हाशिम अमला किस देश से संबंधित हैं? तो दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर हैं और इन्होंने अभी जो है क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। अगला है, हाल ही में किस राज्य में स्थित वायनाड सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जिला बना? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, केरल। दोस्तों केरल का जो वायनाड जिला है, ध्यान रखेंगे केरल का है, तो ये जो है सभी आदिवासियों को आधार कार्ड, राशन कार्ड, जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, इसके अलावा चुनाव पहचान पत्र, बैंक खाते और स्वास्थ्य बीमा जैसी जो भी बुनियादी दस्तावेज और सुविधाएँ हैं इनको प्रदान करने वाला ये भारत का पहला जिला बन गया है। वायनाड जिला प्रशासन ने Akshaya big campaign for document digitisation अभियान के हिस्से के रूप में चौंसठ हजार छह सौ सत्तर आदिवासी लाभार्थियों को एक लाख बयालीस हजार पाँच सौ तिरसठ सेवाएं प्रदान करके ये उपलब्धि हासिल की है। यह अभियान नवंबर 2021 में थोंडारंडू ग्राम पंचायत से अनुसूचित जनजाति समुदायों के सभी नागरिकों के लिए बुनियादी दस्तावेज सुनिश्चित करने के उद्देश्य से शुरू किया गया था। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि देश का पहला कौन सा जिला ऐसा बन गया है जो कि सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज और सुविधाएं प्रदान की हैं। तो ध्यान रखना है आपको, केरल का वायनाड जिला है, ये जो है जिले के सभी आदिवासियों को जो बुनियादी सेवाएं थीं और जो दस्तावेज थे उन सभी को जो है प्रदान करने वाला देश का पहला जिला बन गया है। ठीक है, ध्यान रखेंगे केरल का वायनाड। अब दोस्तों यहाँ पर ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिले से संबंधित, यानी कि देश का पहला जिला, ठीक है, किस मामले में, जैसे हर घर प्रमाणित हो गया, इसके अलावा पुस्तकालय, इनको हम रिवाइज करेंगे यहाँ पे। तो देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला कौन सा बना है? वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखेंगे आप, बुरहानपुर है, बुरहानपुर है, ठीक है, बुरहानपुर मध्य प्रदेश में पड़ता है, ध्यान रखना है। देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला। अगला है देश का पहला हर गांव में पुस्तकालय वाला जिला कौन सा है? तो ये है जामताड़ा, ध्यान रखना है आपको जामताड़ा। और ये कहाँ पे है? तो ये झारखंड में पड़ता है। झारखंड का जो जामताड़ा जिला है ये हर गांव में पुस्तकालय वाला जिला बन गया है। अगला है देश का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला कौन सा है? तो ये है मंडला, ध्यान रखना है आपको, मंडला मध्य प्रदेश का है। और ये जो है किस मामले में देश का पहला जिला बना है? तो कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला। अगला है देश का पहला संविधान साक्षर जिला किसको घोषित किया गया? तो ध्यान रखना है आपको, आपको दो तीन दिन पहले ही कराया था कोल्लम जिला। कोल्लम जिला जो है ये कहाँ पे है? केरल का है, ध्यान रखना है आपको इसको। तो केरल का जो कोल्लम जिला है ये देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है। ठीक है, तो ये चारों क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हैं, सभी को अच्छे से याद रखेंगे। अगला है हाल ही में डब्ल्यू पी आर के द्वारा जारी नए आंकड़ों के अनुसार कौन सा देश सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन गया है? तो ये बन गया है हमारा इंडिया। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों विश्व जनसंख्या समीक्षा डब्ल्यू पी आर के अनुमान के अनुसार भारत ने दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में चीन को पीछे छोड़ दिया है। डब्ल्यू पी आर के अनुसार 2022 के अंत तक भारत की जो जनसंख्या है वो कितनी थी? 141.7 करोड़ थी। आधिकारिक घोषणाओं के अनुसार 17 जनवरी को चीन द्वारा घोषित 141.2 करोड़ जनसंख्या की तुलना में भारत की जनसंख्या 50 लाख से थोड़ा अधिक है। डब्ल्यू पी आर के अनुमान के अनुसार 18 जनवरी तक भारत की जो जनसंख्या है वो बढ़कर के 142.3 करोड़ हो गई है। भारत जहां की 50% आबादी 30 वर्ष से कम है, दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था होने की ओर अग्रसर है। तो जो मेन बात यहाँ से आपको ध्यान रखनी है वो ये कि अभी तक जो दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश था कौन सा था? चीन। तो अभी जो है हमारा भारत है, ये दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश बन गया है। और ये जो आंकड़े हैं वो किसने जारी किए हैं? तो डब्ल्यू पी आर विश्व जनसंख्या समीक्षा के द्वारा ये अनुमान लगाया गया है, ये रिपोर्ट जारी हुई है। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको, क्योंकि अभी जो है कुछ दिन पहले चीन के द्वारा, यानी कि 17 जनवरी को चीन के द्वारा एक जो है घोषणा की गई थी कि चीन की जो जनसंख्या है वो 141.2 करोड़ हो गई है। तो इसी के आधार पर जो हमारे इंडिया की जनसंख्या है उसका अनुमान लगाया गया और 142.3 करोड़ इंडिया की जनसंख्या जो है 18 जनवरी तक हो गई है। तो इस आधार पर जो इंडिया है ये अब दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश बन गया है। अगला है, हाल ही में किसने national sports club of India snooker open crown 2023 जीता? तो ये किसने जीता है? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी, लक्ष्मण रावत ने। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्नूकर होता क्या है, तो एक तरह का खेल होता है और ये आपने देखा होगा स्नूकर का खेल। Petroleum sports promotion board PSPB के Laxman Rawat bowl Klein NSCI all India snooker open में साथ ही PSPB challenger Aditya Mehta को 17 फ्रेम के सर्वश्रेष्ठ फाइनल में 9-6 से हरा करके विजेता बने। जो NSCI snooker open crown national sports club of India है, इसके द्वारा आयोजित एक स्नूकर टूर्नामेंट है। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि अभी NSCI all India snooker open में जो है किसने खिताब जीता है, तो ध्यान रखना है आपको लक्ष्मण रावत ने खिताब जीता है 2023 का। तो इसे भी ध्यान रखना है, 2023 का अवार्ड इन्होंने जीता है। अगला है, किस देश के राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सीसी भारत के गणतंत्र दिवस 2023 समारोह में मुख्य अतिथि होंगे? तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, मिस्र का, मिस्र के हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना है। और यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये मिस्र के हैं राष्ट्रपति। दोस्तों विदेश मंत्रालय के अनुसार मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं अब्देल फताह अल सीसी, ये जो है चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि होंगे। ध्यान रखना है कि देश के हैं मिस्र के। वह इस महीने की 24 से 26 तारीख तक भारत का राजकीय दौरा करेंगे और ये पहली बार होगा, ये पॉइंट ध्यान रखना है, पहली बार होगा जब मिस्र के राष्ट्रपति को भारत के गणतंत्र दिवस 2023 पर मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया। यानी कि पहली बार मिस्र के राष्ट्रपति भारत के गणतंत्र दिवस में मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किए गए। मिस्र की सेना का 180 सदस्यीय मजबूत सैन्य दल भी गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेगा। इस बात को ध्यान रखना है आपको, ठीक है, कि 2023 के जो गणतंत्र दिवस समारोह होगा तो इसमें किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? तो ये होंगे मिस्र के राष्ट्रपति का नाम भी ध्यान रखना है, अब्देल फतेह अल सीसी। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन क्या है कि कई तरह से पूछा जा सकता है, जैसे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मिस्र के राष्ट्रपति कौन है, ठीक है, तो अब्देल फतेह अल सीसी ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर पूछ लिया जाए किस देश के राष्ट्रपति को आमंत्रित किया गया था तो मिस्र के राष्ट्रपति को। इसके अलावा आपसे मिस्र की कैपिटल भी पूछी जा सकती है, तो मिस्र की जो राजधानी है वो क्या है? तो काहिरा मिस्र की राजधानी है और मिस्र के राष्ट्रपति फतेह अल सीसी और मिस्र की जो करेंसी है वो भी आपको ध्यान रखना है। तो मिस्र की करेंसी क्या है? तो मिस्री पाउंड जो है ये मिस्र की करेंसी है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है मिस्र से रिलेटेड। अगला है, हाल ही में क्रिस हिपकिंस को किस देश के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया? ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा, न्यूजीलैंड। दोस्तों न्यूजीलैंड की सत्तारूढ़ लेबर पार्टी ने 22 जनवरी को सुश्री जैसिंडा अर्डर्न के स्थान पर क्रिस हिपकिंस को अपना नेता और देश के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में चुना है। चिप्पी के रूप में ये विख्यात हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। हिपकिंस ने कोविड नाइन्टीन से निपटने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ध्यान रखना है आपको कि जो जैसिंडा अर्डर्न है ये न्यूजीलैंड की अभी जो है प्रधानमंत्री हैं और ये जो है अपना पद छोड़ देंगी क्योंकि इन्होंने अपने इस्तीफे की घोषणा की थी और अभी जो है इनको चुना गया है प्रधानमंत्री के रूप में, इन्होंने अभी शपथ ग्रहण नहीं की है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। हालांकि बनेंगे यही, ठीक है। नाम क्या हो गया इनका? तो क्रिस हिपकिंस जो है ये अगले प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए जाएंगे न्यूजीलैंड के, तो ध्यान रखना है आपको। और दोस्तों न्यूजीलैंड की अगर हम बात करें तो न्यूजीलैंड से भी आपको ध्यान रखना है कि न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है, तो वेलिंगटन न्यूजीलैंड की राजधानी है और न्यूजीलैंड की मुद्रा है न्यूजीलैंड डॉलर। तो दोस्तों ये थे 23 जनवरी से संबंधित करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये पिछले वीडियो का क्वेश्चन है जो हमने आपसे पूछा था कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन बन गया, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए था, अमेजॉन। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। मैं आपसे हर रोज़ कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। यह है आज का क्वेश्चन, ब्रांड गार्डियनशिप इंडेक्स 2023 में किस भारतीय को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक प्राप्त हुई है? तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो आपको पसंद आया, अगर वीडियो के सारे क्वेश्चंस आपको इंपॉर्टेंट लगे तो सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.